अगर आप nihari के शौकीन हैं तो यकीन जानिए इससे बेहतरीन कोई nihari हो ही नहीं सकती। तो आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ beef nalli nihari, जो कि हम घर के बने nihari मसाले से बनाएंगे। और मैं आपको मसालों के ठीक तनासुब के साथ मसाला बनाना बताऊंगी। आप यकीन जानिए एक दफ़ा आपने मेरे बताए हुए परफेक्ट मसाले से nihari बना ली तो आप हर बार nihari घर में ही बनाना पसंद करेंगे। और जब आप घर के nihari मसाले से बहुत से भी ज़्यादा अच्छी nihari घर में बना सकते हैं तो फिर क्या ज़रूरत है पैकेट के मसाले इस्तेमाल करने की या बाहर जाकर महंगी तरीन nihari खाने की या फिर ऑर्डर करके मंगवाने की। आप एक दफ़ा ये nihari मसाला बनाकर स्टोर कीजिए और आराम से डेढ़ से दो साल इस्तेमाल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये मैंने बोंग ली है और ये अच्छे खासे बड़े साइज़ की नलियाँ दो अदद ली हैं। Nihari बनाने के लिए मैं बीफ का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप मटन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले मैं गोश्त को छुरी की मदद से साफ़ कर लूँगी और फिर अच्छे तरीके से धोकर गोश्त के मैं बड़े पीसेस बना लूँगी। Nihari बनाने के लिए बोंग का इस्तेमाल किया जाता है तो बहुत बेहतर है कि बोंग के गोश्त का इस्तेमाल कर लिया जाए। अगर बोंग आपको नहीं मिलती तो आप नॉर्मल बीफ के बड़े पीसेस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बोंग और नलियाँ nihari बनाने के लिए तैयार हैं। अब जल्दी से nihari मसाला तैयार कर लेते हैं। Nihari मसाला बनाने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के मसाले इस्तेमाल किए जाते हैं, तो इन तमाम मसालों से हम परफेक्ट और बहुत मज़ेदार nihari मसाला तैयार करेंगे। सबसे पहले तो हमने तमाम अज्जा को ड्राई रोस्ट करना है। ड्राई रोस्ट करने से तीन फ़ायदे होंगे। एक तो इनका टेस्ट बढ़ जाएगा और दूसरा nihari मसाला लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगा, यानी कि मसाला तैयार कर लेने के बाद डेढ़ से दो साल आराम से रूम टेम्परेचर पर स्टोर कर सकेंगे। और तीसरा, इनमें से मॉइस्चर ख़त्म होने की वजह से इन्हें बारीक पीसने में भी बहुत आसानी हो जाएगी। तो पैन में मैंने चार टेबल स्पून साबुत धनिया शामिल किया है, तीन टेबल स्पून सौंफ शामिल की है, दो टेबल स्पून सफ़ेद ज़ीरा शामिल किया है और तकरीबन 20 ग्राम सौंठ यानी कि ड्राई जिंजर शामिल किया है। अगर सौंठ की पाउडर फॉर्म में बात की जाए तो ये तकरीबन तीन टेबल स्पून है। ये मैंने जायफल और जवतरी ली है। मेरे पास बड़े साइज़ की जायफल थी तो मैंने आधी इस्तेमाल की है। अगर आपके पास छोटे साइज़ की हो तो पूरी इस्तेमाल कर लीजिएगा। और ये छोटे साइज़ के मैंने तीन अदद जावतरी के फूल लिए हैं। ये दस अदद छोटी इलायची ली हैं। ये पाँच अदद पिपली शामिल की हैं, जिन्हें फिलफिल दराज भी कहा जाता है। ये दो छोटे पीसेस दालचीनी के शामिल किए हैं। एक टेबल स्पून काली मिर्ची शामिल की हैं। दो अदद थोड़े बड़े साइज़ के बादियान के फूल शामिल किए हैं। दो अदद बड़ी इलायची शामिल की है।
बीस अदद लौंगें शामिल की हैं, जो कि तकरीबन एक टीस्पून के बराबर है। nihari मसाला में तीन बहुत अहम अज्जा होते हैं, जिसकी वजह से nihari में एक मुख्तलिफ टेस्ट आता है। एक सौंठ, दूसरा सौंफ और तीसरा पिपली। तो nihari मसाला बनाने के लिए ये तीन अज्जा आपने लाजमी शामिल करने हैं। अब फ्लेम को ऑन कर लेना है और लो फ्लेम पर मुस्तकिल चमचा चलाते हुए इन अज्जा को भून लेना है। बस हमें इन अज्जा को इतना भूनना है कि इसमें से मॉइस्चर ख़त्म हो जाए। इन अज्जा को मैंने सिर्फ दो से तीन मिनट लो फ्लेम पर भूना है। अब इनमें से चटकने की आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं, जिसका मतलब है कि इनमें से मॉइस्चर ख़त्म हो गया है। अब इन अज्जा को प्लेट में निकाल लेना है और इन्हें ठंडा होने देना है। ठंडा होने के लिए पैन में मत छोड़िएगा, अगर पैन में छोड़ा तो cooking प्रोसेस चलता रहेगा। ये nihari के अज्जा रूम टेम्परेचर पर ठंडे हो गए हैं। अब इन्हें ग्राइंडर जार में शामिल करना है। सौंठ को हावन दस्ते में पीस कर शामिल कर रही हूँ ताकि मसाले पिसने में आसानी हो सके। इसमें ये मैं तीन से चार अदद तेज़पात पीसेस करके शामिल कर रही हूँ। ये एक टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्चें शामिल की हैं और ये चार टेबल स्पून देगी लाल मिर्चें शामिल की हैं। एक टीस्पून हल्दी शामिल की है और दो टेबल स्पून नमक शामिल किया है। मिर्चें और नमक आप हस्ब ज़ायका अपने हिसाब से कम या ज़्यादा शामिल कर सकते हैं। अब इन तमाम अज्जा को जितना हो सके बारीक पीस लेना है। मैंने मसाले को बहुत बारीक पीस लिया है, फिर भी मैं स्ट्रेनर की मदद से छान रही हूँ ताकि अगर इनमें कोई पार्टिकल्स वगैरह रह गए हों तो वो निकल जाएं। मैंने मसाले को छान लिया है, सिर्फ हाफ टी स्पून ये दरदरा सा मसाला बचा है। आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास परफेक्ट टेक्सचर, कलर और टेस्ट के साथ nihari मसाला बनकर तैयार है। और इस मसाले की स्मेल और टेस्ट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसलिए काफ़ी कम क्वांटिटी में इस्तेमाल किया जाता है। वैसे तो nihari बनाने के लिए घी का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको कोई हेल्थ इशू नहीं है तो आप nihari घी में भी बना सकते हैं। बाज़ार के किसी भी पकवान की बात की जाए तो वो घी में ही बनाए जाते हैं। और ये एक फैक्ट है कि घी में कोई भी चीज़ तेल के मुकाबले में ज़्यादा मज़ेदार बनकर तैयार होती है। मैं nihari cooking ऑयल में बना रही हूँ, तो जो ऑयल मैं nihari बनाने के लिए इस्तेमाल कर रही हूँ, तो पहले इस ऑयल में मैं nihari के साथ फ्राई की हुई प्याज सर्व करने के लिए प्याज को फ्राई कर रही हूँ। तो पैन में मैंने एक कप cooking ऑयल शामिल किया है। ऑयल गर्म हो जाने के बाद मैंने एक बड़ी प्याज बारीक कटी हुई शामिल की है। प्याज फ्राई कर लेने के बाद पेपर पर डालना है और गरम गरम प्याज को फोर्क की मदद से पेपर पर फैला देना है। और जब रूम टेम्परेचर पर ठंडी हो जाए फौरन ही आपने एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफर कर लेना है ताकि ये फ्राई की हुई प्याज क्रिस्पी रह सके।
मैं nihari कुकर में बना रही हूँ, आप चाहें तो पतीले में भी बना सकते हैं। बस पतीले में बनाने में आपको तीन से चार घंटे लग जाएंगे, क्योंकि बोंग का गोश्त गलने में थोड़ी देर लगती है। कुकर में ऑयल शामिल किया है। Nihari की Authentic recipe में प्याज का इस्तेमाल नहीं किया जाता, क्योंकि nihari में प्याज का कोई काम नहीं है। Nihari बनाने के लिए अदरक के पेस्ट का इस्तेमाल नहीं किया जाता, क्योंकि ऑलरेडी nihari masala में जिंजर पाउडर यानी कि सौंठ का पाउडर मौजूद होता है। तो यहाँ मैंने डेढ़ टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट शामिल किया है और ये तकरीबन वन फोर्थ कप पानी शामिल किया है। जितना पानी शामिल किया है ड्राई होने तक मीडियम फ्लेम पर लहसुन को भून लेना है। लहसुन भून लेने के बाद इसमें ये मैंने एक किलो बोंग शामिल की है। मैं nihari में मसाला नॉर्मल रख रही हूँ, इसलिए पाँच टेबल स्पून शामिल कर रही हूँ। लेकिन आप थोड़ा तेज़ मसाला रखना चाहते हैं तो आप छः टेबल स्पून मसाला भी शामिल कर सकते हैं। तीन से चार minute medium to high flame पर गोश्त को भून लेना है। तीन से चार मिनट गोश्त को भून लिया है। आप देख सकते हैं गोश्त का कलर भूनने के बाद वाइट सा हो गया है। इसमें ये मैं दो अदद बड़े साइज़ की नलियाँ शामिल कर रही हूँ। आपको अंदाज़ा हो रहा होगा जो मैं कुकर इस्तेमाल कर रही हूँ साइज़ में काफ़ी छोटा है, तो इसलिए मैंने इसमें सिर्फ सवा लीटर पानी शामिल किया है। तो अब मैं कुकर को कवर कर दूंगी और तकरीबन एक घंटा मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाऊंगी। अगर कुकर बड़ा हो तो उसी हिसाब से आप पानी ज़्यादा शामिल कर सकते हैं और मीडियम टू हाई फ्लेम पर गोश्त को गला सकते हैं। अगर कुकर छोटा है तो पानी कम डलेगा और फ्लेम को कम रखा जाएगा गोश्त गलाने के लिए। आप अपने कुकर के साइज़ और प्रेशर के हिसाब से गोश्त को गलाइएगा। मैंने अपने कुकर के हिसाब से गोश्त को गला लिया है। आप देख सकते हैं कि कितना बेहतरीन गोश्त गल कर तैयार हुआ है। अब इन नलियों को एक प्लेट में निकाल लेना है। अब इसमें से तमाम ऑयल को एक बोल में निकाल लेना है, क्योंकि जब इसमें हम आटा घोल के शामिल करते हैं तो इसमें से रोगन गायब हो जाता है। तो जितना हो सके इसमें से रोगन को एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेना है। गोश्त गल जाने के बाद इसमें तकरीबन एक गिलास ग्रेवी बची है, तो इसमें ये मैं तकरीबन डेढ़ गिलास मज़ीद उबला हुआ पानी शामिल कर रही हूँ। अगर आपके पास मेरी तरह छोटे साइज़ का कुकर मौजूद है और आपने ज़्यादा क्वांटिटी में गोश्त पकाना है तो मेरे तरीके से गोश्त को पका सकते हैं और इसी तरह ग्रेवी को बढ़ाने के लिए उबला हुआ पानी शामिल कर सकते हैं। अब जल्दी से nihari में डालने के लिए आटा तैयार कर लेते हैं। जिस तरह nihari गाढ़ी बनाई जाती है तो उसी तरह मैं nihari तैयार कर रही हूँ। कुछ लोग ज़रा पतली nihari पसंद करते हैं तो उसी हिसाब से आप आटे का इस्तेमाल कम कीजिएगा। बहुत से लोग nihari को गाढ़ा करने के लिए कॉर्नफ्लोर या फिर मैदे का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन nihari की असल recipe में गंदम के आटे का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे nihari का कलर भी बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ मैंने पैन में थ्री फोर्थ कप गंदम का आटा शामिल किया है। लो फ्लेम पर गंदम के आटे को मुस्तकिल चमचा चलाते हुए तीन से चार मिनट भून लेना है ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए।
आटा भून लेने के बाद आटे को एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेना है और रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देना है। गरम आटे में पानी डाल के मिक्स करने की कोशिश नहीं करेंगे। अगर हमने ऐसा किया तो क्या होगा, आटे की गुठलियाँ बन जाएंगी। आटा रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो गया है और आटे को बोल में ट्रांसफ़र करके एक गिलास नॉर्मल पानी शामिल किया है और अच्छे तरीके से आटे को पानी में मिक्स कर लिया है। ये nihari में शामिल करने के लिए आटे का बैटर बनकर तैयार है। लो फ्लेम पर पकती हुई nihari में थोड़ा-थोड़ा करते हुए आटे का बैटर शामिल करते हुए मिक्स करेंगे और मुकम्मल तौर पर मिक्स कर लेने के बाद कुकर के लिड को टाइट किए बगैर कुकर पर रखेंगे और पाँच मिनट लो फ्लेम पर पकने देंगे। ये हमारी बहुत मज़ेदार और Authentic nihari बनकर तैयार है। अब बस इसे सर्विंग बोल में ट्रांसफ़र करना है, ऊपर से रोगन डालना है, गार्निश करना है और गरम-गरम नान के साथ सर्व करना है। और जो बचा हुआ मसाला है उसे एयर टाइट जार में ट्रांसफ़र करके रखना है, क्योंकि कोई भी मसाला सिर्फ नमी की वजह से ख़राब होता है। आपने मेरे तरीके से ये nihari ज़रूर बनानी है और मुझे कमेंट्स करके बताना है कि आपको ये recipe कैसी लगी। अगर आपको मेरा काम थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्त अहबाब में शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल बटन को क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अल्लाह हम सब का दस्तरख्वान हलाल रिज़्क से वसी से वसी तर फरमाए, आमीन। मुझे और मेरी फैमिली को भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अपना और अपनी फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। अगली recipe की वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।